यहाँ खबर सिर्फ खबर नहीं, खबर एक मिशन है। जब बात हो देश की तो समझौता कैसे? SwadeshNews, सबसे पहले देश। नमस्कार, SwadeshNews देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ राखी और आज हमारे स्टूडियो में खास मेहमान है खास बातचीत के लिए। आपको बता दें कि सुरखी से SAPA प्रत्याशी शिशुपाल यादव जी हमारे स्टूडियो में आए हैं, उनसे हम खास बातचीत करेंगे। और सबसे पहले तो बहुत स्वागत शिशुपाल यादव जी SwadeshNews आने के लिए। और देखिए, क्योंकि इलेक्शन तीन तारीख को मतदान तो हो गया, लेकिन दस तारीख का इंतजार अब सभी को है और मुझे लगता है शिशुपाल यादव जी को भी बहुत इंतजार होगा, क्योंकि सुरखी से SAPA प्रत्याशी इस बार बहुत जोर शोर से प्रचार में भी उतरे और पूरी तरीके से ताकत लगा दी थी। इस चर्चा को मैं आगे बढ़ाऊंगी। शिशुपाल जी, सबसे पहला सवाल तो यही, क्योंकि तीन तारीख को ही वोटिंग हुई है, आ, कैसा रहा प्रचार, कैसा रहा, जनता ने कितना समर्थन किया? क्योंकि देखिए, इस बार जो सबसे बड़ा एक मुद्दा हमने इस पूरे इलेक्शन में देखा, दल बदल का बहुत देखा, लेकिन तीसरे दल ने भी बहुत जोर मारा। ऐसे में कैसा रहा प्रचार, कैसा रहा इस बार का चुनाव?
देखिए, सुर्खी विधानसभा के क्षेत्र के लोगों ने मुझे हाथों हाथ लिया, क्योंकि वहाँ पर जो प्रत्याशी थे, एक तो दोनों प्रत्याशी दल बदलू थे, तो दल बदलू होने के साथ साथ ही दोनों वहाँ पर विधायक भी रह चुके हैं और विधायक रहने के बावजूद भी उस क्षेत्र की जनता को जो उनसे उम्मीदें उम्मीदें थीं कि वो वहाँ पर विकास कार्य करेंगे, लेकिन उन्होंने विकास कार्य, जनता के विकास कार्य तो नहीं किए, लेकिन उन्होंने अपने विकास कार्य बहुत किए और इस बात से जनता बहुत नाराज़ है वहाँ की क्षेत्र की। और जनता चाहती थी कि वहाँ पर तीसरा विकल्प कोई मजबूती के साथ वहाँ पहुँचे। हम वहाँ जब पहुँचे, क्षेत्र की जनता ने हमको बहुत सम्मान दिया, बहुत स्नेह दिया हमें लोगों ने, और मुझे पूरी उम्मीद है कि जो स्नेह और सम्मान मुझे क्षेत्र की जनता ने दिया है, आगे उसका रिजल्ट भी हमको मिलेगा।
चलिए, सबसे बड़ी बात ये देखी गई, देखिए विकास का मुद्दा बहुत ज्यादा जोर मारता है और यदि हम SAPA की बात करें, अक्सर देखा गया है, ये तो मैं नहीं कहूंगी कि SAPA कहीं नहीं है या फिर ये भी नहीं कहूंगी कि सिर्फ कांग्रेस और बीजेपी, लेकिन ये तीसरा दल जो है वो जोर बहुत मारता है और इस बार बहुत सी सीटें ऐसी थी जहां पर तीसरे दल ने ताकत दिखाई है। ऐसे में यदि देखा जाए तो क्या लगता है, कौन सी ऐसी महत्वपूर्ण बात या कौन सा ऐसा महत्वपूर्ण मुद्दा था जो आपने उठाया हो और लगा आपको कि जनता उसको लेके आपका साथ देगी?
देखिए, समाजवादी पार्टी हमेशा से ही, चाहे वो उत्तर प्रदेश की बात हो या अन्य स्टेट में भी, जहां पर भी हम लोग समाजवादी पार्टी के लोग चुनाव लड़ते हैं, चुनाव मैदान में रहते हैं, तो हम लोग विकास के मुद्दे पर चुनाव लड़ते हैं। और भारतीय जनता पार्टी के जो लोग हैं वो हमेशा लोगों को कभी जाति में, कभी धर्म में, कभी गाय गोबर की राजनीति में, इन छोटे-छोटे से विषयों में इनमें उलझा कर रखती है और दिशा भ्रमित करने का काम करती है।
झूठा राष्ट्रवाद का डिंडोरा पीटने वाले लोग हैं ये। और जिस तरीके से ये छींटाकशी विपक्षी दलों पर करते हैं, उसके बावजूद जब इनके पास उसी दल के लोग आ जाते हैं, सत्ता सरकार का लोभ लालच इनको इतना ज़्यादा हो चुका है कि ये बगैर कुर्सी के लोग नहीं रह सकते हैं। यदि पंद्रह साल यदि आप सत्ता सरकार में रहे थे और यदि जनता ने किसी और पार्टी को चुन लिया था तो क्या आप कुछ समय क्या जनता की सेवा बगैर कुर्सी के नहीं कर सकते थे क्या? विपक्ष में बैठकर आपको जनता के मुद्दों को उठाना चाहिए था। लेकिन जिस तरीके से मध्य प्रदेश को शर्मसार करने का कार्य भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने किया, यहाँ के मुख्यमंत्री ने किया, पूरे देश में मध्य प्रदेश की छवि धूमिल हुई है। और हम लोग समाजवादी पार्टी के लोग इसीलिए उपचुनाव मैदान में उतरे कि इन लोगों को बेनकाब कर सकें, ताकि भविष्य की जो राजनीति है वो स्वच्छ और साफ कर सकें। इसलिए समाजवादी पार्टी ने अपनी चौदह सीटों पर प्रत्याशी उतारे और मजबूती के साथ में हम लोग सीटों पर चुनाव लड़े और मैदान में रहे। अब जनता का आशीर्वाद हमको जो भी मिलेगा हमें सहज स्वीकार होगा और आगे भी हम लोग हम लोग संघर्ष करने वाले लोग हैं, हम आगे भी संघर्ष करते रहेंगे और समाजवादी पार्टी की विचारधारा और नीतियों और सिद्धांत को लेकर हम लोग काम करते हैं और आगे इन्हीं नीतियों और सिद्धांत के आधार पर हम काम करते रहेंगे। क्योंकि जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी ने जो विकास कार्य किए हैं उसका पूरा जो एक बड़ा प्रसारण न्यूज़ चैनल के माध्यम से आप लोगों ने भी किया, बीच-बीच में आपने दिखाया कि किस तरीके से राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव जी ने विकास किए हैं, तो उन विकास कार्यों के बारे में देश की जनता बखूबी जानती है उन सब चीज़ों को लेकर। तो उन्हीं सब विषयों को लेकर हम लोग मध्य प्रदेश में भी उपचुनाव में मैदान में थे।
बिल्कुल शिशुपाल जी, लेकिन इस बार आपको नहीं लगता कि सब बिखरे बिखरे से नजर आए, चाहे यूपी की बात हो, यूपी में भी क्योंकि इलेक्शन हुआ है, और मध्य प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर उतना वर्चस्व समाजवादी पार्टी का ना दिखा और ना है। ऐसे में लगता है आपको, देखिए ये एक अलग बात है कि किसने विकास किया किसने नहीं किया और पूरे वोटिंग हो चुकी है, नतीजे अब सिर्फ 10 तारीख को आने हैं और सब कुछ जो सारी चीजें हैं वो जनता के हाथ में थी और जनता के हाथ में ही है, क्योंकि बटन उन्होंने ही दबाया है। तो नतीजे और जनता जनार्दन से बड़ा कोई भी नहीं है।
बिल्कुल ठीक है जी।
और बहुत सोच समझकर मुझे लगता है हमारे देश की जनता, प्रदेश की जनता बहुत समझदार भी है, तो उसने सोच समझ के ही वोट किया होगा। लेकिन हम वर्चस्व की बात करें, विकास की बात करें, तो सिर्फ कांग्रेस बीजेपी नहीं, समाजवादी पार्टी को भी मैं लेकर यदि चलूं तो आपको नहीं लगता कि यूपी को छोड़कर बहुत ज्यादा वर्चस्व की बात करें तो मध्य प्रदेश में कितना कहा बहुत ज्यादा तो नहीं दिखाई देता, ऐसा क्यों?
देखिए, समाजवादी पार्टी का वर्चस्व मध्य प्रदेश में भी रहा। पहले समाजवादी पार्टी राष्ट्रीय मान्यता थी समाजवादी पार्टी की, और वोटो परसेंटेज रेशो भी हमारा समाजवादी पार्टी का बहुत अच्छा था यहाँ पर। लेकिन जिस तरीके से बीजेपी कांग्रेस के लोग जो जोड़-तोड़ की राजनीति करते हैं, उन्हीं लोगों के कारण आज लोकतंत्र पर सवालिया निशान खड़े हो रहे हैं, लोकतंत्र की छवि धूमिल हो रही है, लोकतंत्र को फिर राज्यतंत्र की ओर ले जाया जा रहा है। आज यदि वोटर का महत्व खत्म हो जाएगा तो कहाँ लोकतंत्र बचता है।
तो इस बात को समझने की आवश्यकता है और जनता को हम लोग यही समझाने का प्रयास कर रहे हैं। जो पढ़े लिखे वर्ग के लोग हैं, अच्छे लोग हैं, इस बात को समझ भी रहे हैं कि यदि जिस तरीके से पहले लोग वोटर को लोभ लुभावन देते थे, आज कैंडिडेट को खरीदने का काम कर रहे हैं, आज कैंडिडेटों को लुभाया जा रहा है, कई तरह के प्रलोभन दिए जाते हैं उन लोगों के लिए। तो इन सब चीज़ों से बचते हुए हमको लोकतंत्र को सुरक्षित रखना है। और रही बात वर्चस्व की, तो समाजवादी पार्टी वर्चस्व का काम नहीं करती है, समाजवादी पार्टी जनसेवा का कार्य करती है। वर्चस्व तो जब पार्टी सरकारें सत्ता में आती हैं तो पार्टी का वर्चस्व भी दिखता है, उनका काम भी दिखता है। वर्चस्व की दौड़ में हम लोग नहीं रहते हैं, हम समाजवादी लोग हैं, हम लोग काम करने में विश्वास रखते हैं। हम लोग यदि विपक्ष में रहकर भी काम करते हैं तो भी हम जनता के लिए लड़ाई लड़ते रहते हैं, उनके हक अधिकारों की बात करते रहते हैं और उनके हक अधिकार दिलाने का कार्य भी हम लोग करते रहते हैं। इसी तरह से मध्य प्रदेश में समाजवादी पार्टी के सात विधायक 2013 में थे। एक चुनाव, एक उपचुनाव में भी हम लोग सीट जीते थे तो आठ विधायक समाजवादी पार्टी के थे। यहाँ पर हमारे सांसद भी रहे, राज्यसभा सांसद भी रहे। तो समाजवादी पार्टी का वर्चस्व पहले भी था, आज भी है और समाजवादी लोग जो हैं वो कल भी थे, आज भी हैं और आगे भी रहेंगे। पहला टारगेट हमारा माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री अखिलेश यादव जी का देश के सबसे बड़ा सूबा है जिसका रास्ता दिल्ली भी तय होता है, उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश 2022 में हमारी सरकार बनने जा रही है। 2023 में समाजवादी पार्टी की सरकार होगी। समाजवादी पार्टी के बगैर यहाँ पर मध्य प्रदेश में किसी की सरकार नहीं होगी। यह हमारा मिशन है और इस मिशन में जनता हमारा साथ देगी। उपचुनाव में हम लोगों ने देखा है कि जिस तरीके से जनता चाहती है कि ये दो दोनों पार्टियां हैं जो नीति और सिद्धांतों से हटकर अब लोगों को खरीद फरोख्त का काम कर रही हैं, वोटरों को भी लुभाने का काम करती हैं, कैंडिडेटों को खरीदने का काम कर रही हैं। ये लोकतंत्र की हत्या करने वाले लोग हैं। जिस तरीके से अगर देखा जाए कि पानी की बिसलेरी की एक बॉटल होती है और किले की बॉटल होती है, यदि दो दोनों का लेवल हटा दिया जाए तो दोनों एक जैसी हैं। तो इसी तरह से ये कांग्रेस और भाजपा के लोग दोनों अंदर से मिले हुए हैं और इस बात को जनता समझ चुकी है। जिस तरीके से जी जी
अच्छा शिशुपाल जी, एक बीच में रोक रही हूँ, एक बात बताइए, जब भी चुनाव होते हैं और देखिए सत्ता बनती है, जोड़ तोड़ की बने या पूर्ण बहुमत जनता जिसको दे दे वो तो एक तरफा हो ही जाता है, लेकिन हमने ये भी देखा है जब समर्थन की बात आती है तो ऐसा तो नहीं है कि SAPA ने कभी किसी का समर्थन ही ना किया हो, तो फिर इतना कोस कोस के क्यों कांग्रेस और बीजेपी को कहा जा रहा है?
समाजवादी पार्टी, देखिए, समाजवादी पार्टी हमेशा जनता के हितों में समर्थन देती रही है। समाजवादी पार्टी अपने सिद्धांतों पर चलती रही। सिद्धांतों से हटके समाजवादी पार्टी ने न कभी समर्थन दिया है, न कभी समर्थन लिया है और न कभी समाजवादी पार्टी समर्थन इस तरह के नीतिगत सिद्धांतों से हटकर समाजवादी पार्टी समर्थन देगी न लेगी। समाजवादी पार्टी जनता के हितों को लेकर यदि जनता चाहेगी, जिन लोगों के लिए जनता चाहेगी उनके साथ में समाजवादी पार्टी हमेशा खड़ी रहेगी, क्योंकि समाजवादी पार्टी केवल और केवल जनता के हितों के लिए कार्य करती है, जनता के मुद्दों को लेकर काम करती है।
चलिए, ऐसी कौन सी खास बात है जिस तरीके से आपने कहा कि हम सरकार बनाएंगे, मध्य प्रदेश में भी बनाएंगे, यूपी में भी बना लेंगे, ऐसी क्या खास बात है, क्यों चुने समाजवादी पार्टी को जनता?
देखिए, समाजवादी पार्टी के अगर यदि मैं मुद्दे गिनाने बैठ जाऊंगा तो मुझे लगता है ये इंटरव्यू का समय हमको और बढ़ाना पड़ेगा। समाजवादी पार्टी ने उत्तर प्रदेश में जो विकास कार्य किए हैं, जिस तरीके से देश का सबसे बड़ा एक्सप्रेसवे लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे बनाने का काम किया, जिस पर लड़ाकू विमान भी उतारे जाते हैं, ये देश दुनिया में एक उदाहरण है।
ठीक है, मध्य प्रदेश के लिए क्यों, मध्य प्रदेश की राजनीति में क्यों शिशुपाल जी?
तो मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश की जो जनता है उस बात को देखती है कि किस तरीके से राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव जी ने उत्तर प्रदेश में विकास कार्य किए हैं। ये तो देश की जनता के सामने है ना प्रमाण इस बात का। तो इस बात का जब प्रमाण देश की जनता देख चुकी है तो वो चाहेगी कि मध्य प्रदेश में भी विकास कार्यों वाली पार्टी यहाँ पर पहुंचे, जो विकास के मुद्दों पर चुनाव लड़ती हो, जो धर्म जाति पर विवाद न करती हो। आज मध्य प्रदेश में विकास कार्यों की जो गति है बहुत अवरुद्ध पड़ी हुई है, लेकिन यहाँ की जो सरकारें रही हैं, चाहे वो कांग्रेस की सरकार रही हो, चाहे भारतीय जनता पार्टी की सरकारें रही हों, ये केवल और केवल कागजी सरकारें रही हैं, घोषणाओं की सरकारें रही हैं। इन्होंने वादे किए, हमेशा जनता को छलने का काम किया। कोई कभी अपना वचन पत्र निकालता रहा, कोई घोषणा पत्र निकालता रहा, दृष्टि पत्र निकालते रहे। अगर यदि इनके दृष्टि पर भी नजर दृष्टि डाली जाए तो ना तो इन्होंने कभी अपने दृष्टि पत्र को पूरा किया, ना अपने वचनों को निभाया। तो जनता इन सब बातों को समझती है। समाजवादी पार्टी का आप घोषणा पत्र उठा के देखिए, आप लोग आप लोग भी देखिए और बताइए जनता को कि जिस तरीके से समाजवादी पार्टी ने जो जो घोषणाएं की थी उन घोषणाओं से बढ़ के काम करने का कार्य किया है। चाहे वो सड़क बनाने का कार्य हो, या मेट्रो ट्रेन चलाने का कार्य हो, या 18 लाख लैपटॉप बांटने का कार्य हो, या विद्या विद्या धन योजना का मामला हो, या वृद्धा पेंशन योजना का मामला हो, या फिर बेरोजगारी भत्ते, जो भी मतलब घोषणाएं की गई, हमेशा समाजवादियों ने पूरा करने का कार्य किया और देश के सामने इसका बहुत बड़ा प्रमाण है उत्तर प्रदेश।
अच्छा शिशुपाल जी, ठीक, शिशुपाल जी इस बात से कितना इत्तेफाक रखते हैं कि किसी भी पार्टी को चलाने के लिए और हमेशा जनता का आशीर्वाद पाने के लिए एकजुट होना बहुत जरूरी है?
देखिए, बगैर एकजुट कहते नहीं है कि अकेला अकेला चना जो है वो बाहर नहीं फोड़ सकता है और एक लकड़ी को कोई भी तोड़ सकता है, लकड़ी के गट्ठे को कोई नहीं तोड़ सकता है।
मतलब मानते हैं कि एकजुटता बहुत जरूरी है।
तो संगठन संगठन और एकजुटता तो बहुत जरूरी है, बहुत अति आवश्यक है।
फिर हालांकि ये सवाल मैंने इसीलिए किया था, यदि आप इस चीज का समर्थन करते हैं कि एकजुटता होनी चाहिए तो मुझे ये बताइए कि इतना बड़ा परिवार इतनी बड़ी पार्टी को देखता है, हालांकि बहुत पुरानी बात हो गई, वो डिस्प्यूट छोटे छोटे फिर कहां से आ जाते हैं, फिर जनता वैसे कैसे समझेगी?
देखिए देखिए, ये तो लोकतंत्र है और लोकतंत्र में विचार सबके स्वतंत्र होते हैं और अभिव्यक्ति की आज़ादी सभी को होती है। और यदि जनता के वो वहाँ पर भी जनता के मामलों की बात आ जाती है कि यदि छोटी छोटी बातों को लेकर कहीं कुछ विषय आ जाते हैं और उन विषयों को लेकर यदि कोई परिवार में भी अलग रास्ता चुनकर और जनता की सेवा करना चाहता है तो वो किसी के लिए उस विषय पर रोक टोक नहीं है। तो इन उस विषय पर ना जाकर मैं बात यही कहूँगा कि बाकी जनता की सेवा के लिए एकजुटता बहुत अति आवश्यक है और सभी लोग एक हैं। आज यदि रास्ता जरूर अलग चुना होगा, लेकिन सेवा भाव के लिए और सिद्धांत और नीति के आधार पर सब लोग एक हैं।
चलिए, क्या लगता है यदि आगे की बात की जाए, आ, इस बार जैसे ही नाम आया था सुर्खी से कि शिशुपाल यादव होंगे, SAPA के प्रत्याशी हैं, तो मुझे लगता है बहुत सारे लोग जो नहीं जानते थे व्यक्तिगत रूप से, उन्हें तो यही लगा कि हाँ ये अखिलेश जी के परिवार का कोई हिस्सा है, क्योंकि नाम भी और पार्टी भी, तो क्या ऐसा कुछ है?
नहीं, देखिए ऐसा है कि समाजवादी पार्टी का मैं एक सामान्य कार्यकर्ता हूँ, बहुत छोटा सा कार्यकर्ता हूँ और समाजवादी पार्टी हमेशा से जो कार्य करने वाले लोग हैं उनको सेवा अवसर का देती रही है और उनको आगे बढ़ाने का कार्य किया है। तो माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री अखिलेश यादव जी ने भी मुझे आशीर्वाद दिया। उन्होंने कहा कि ठीक है, उपचुनाव में इस बार आप मैदान में उतरो और अब समाज सेवा का कार्य करें। तो मैं इस वहाँ क्षेत्र में कार्य काफ़ी लंबे समय से वहाँ क्षेत्र में कार्य कर रहा था, तो मुझे निर्देश मिला कि चुनाव लड़ना है, तो मैं चुनाव मैदान में भी फिर उतरा और जनता का भरपूर स्नेह और प्रेम हमको मिला और आगे का रास्ता हमने खोल दिया है। आगे समाजवादी पार्टी का विधायक वहाँ पर बनेगा, इस बात का मुझे पूर्ण भरोसा है जनता के ऊपर।
चलिए, वो तो 10 तारीख को नतीजे आएंगे तो पता चली जाएगा। एक अंतिम सवाल बहुत छोटा सा, आगे की क्या स्ट्रेटेजी है? यदि जनता जनार्दन जीत का सेहरा पहनाती है तो क्या पहली प्राथमिकता होगी और आगे इस चीज को कैसे लेके बढ़ेंगे?
देखिए, मैं दस तारीख की भी बात कर रहा हूँ और साथ में हम आगे दो दो हज़ार तेईस की भी तैयारी कर रहे हैं हम लोग। तो हम लोग आगे की तैयारी भी कर रहे हैं, साथ में दस को जो रिजल्ट आएगा, जो भी हमको आशीर्वाद मिलेगा जनता को, वो मुझे सहज स्वीकार होगा और आगे भी हम जनता के लिए काम करते रहेंगे। वहाँ पर सुर्खी विधानसभा की यदि बात की जाए, उस क्षेत्र में आज भी विकास कार्य, मतलब सबसे बड़ा दुर्भाग्य ये देखिए कि सुर्खी विधानसभा क्षेत्र एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर जनता, वहाँ की जनता पीने के पानी से लेकर स्नान ध्यान अन्य नित्य कार्यों के लिए भी पानी खरीदती है।
पर शिशुपाल जी,
25 लीटर पानी उनको 15-20 रुपए में, 25 रुपए में खरीदना पड़ता है, ये बड़ा दुर्भाग्य है। और सड़कें आज भी वहाँ पर उबड़ खाबड़ सड़कें हैं। सड़कों का जो जाल है, जो जिस तरीके से प्रधानमंत्री सड़क योजना, मुख्यमंत्री सड़क योजनाओं का जो डिंडोरा पीटा गया, आज ग्रामीण अंचलों तक सड़कें वहाँ पर निर्माण नहीं हुआ है, जिसके कारण वहाँ के जो ग्रामीण जन हैं, चाहे वो दुग्ध का काम करते हों, छोटे-छोटे या कुटीर उद्योगों का काम करते हों, वो उन सब चीज़ों में बहुत पिछड़ रहे हैं।
चलिए, लेकिन चुनाव प्रचार के दौरान काफी लोगों से चर्चा हुई, सुर्खी में भी हुई, सागर में भी हुई, लोगों को भी हमने सुना, चर्चा भी की है, वहां तो बेहद खुश हैं और बहुत प्यार वहां के प्रत्याशियों को मिल रहा था।
हम्म।
देखिए, मैं पर्टिकुलर कोड नहीं करूंगी कांग्रेस या बीजेपी, क्योंकि हम बात आपसे कर रहे हैं, चर्चा आपकी हो रही है, लेकिन फिर भी जो एक फीडबैक वहां से आया तो ऐसी कोई बात नहीं आई कि बहुत ज्यादा विकास नहीं हुआ है, लोग खुश तो हैं वहां।
ओके। देखिए, मैं तो चूंकि वहाँ प्रत्याशी था तो लोगों के बीच में मैं बिल्कुल रूबरू हो रहा था। तो रूबरू जब मैं रहा और मेरे से जो जनता ने कहा कि नहीं साहब, यहाँ पर जिस तरीके से आज एक भैया बीजेपी से कांग्रेस से बीजेपी में आ गए और एक जो है वो बीजेपी से कांग्रेस में पहुँच गई, तो इन लोगों पर हम लोग कैसे भरोसा करें कि हम इनको अगर जिता भी देंगे तो आगे ये हमारा साथ भी देंगे और विकास कार्य करेंगे। तो इस बात को लेकर बहुत नाराज़गी थी लोगों में। लेकिन कहते नहीं है कि जब दो सड़े आलू होते हैं और किसी को बना तो छांटना तो एक में एक को ही पड़ता है। तो इस तरीके की वहाँ पर एक मजबूरी कह सकते हैं लोगों की कि लंबे समय से वो लोग वहाँ चूँकि विधायक भी रहे हैं और दबाव और प्रभाव और पैसे की राजनीति वो लोग करते हैं, कहीं ना कहीं लोगों को लालच देते हैं, प्रलोभन देते हैं, दबाव भी बनाते हैं। इस तरह की राजनीति के कारण वो लोग उन लोगों को वो दिखावटी जो होता है, एक मैनेजमेंट वाला जो काम होता है, जो इवेंट वाली, वैसे ही इन लोगों को तो इवेंट वाला सरकारें कहा गया है क्योंकि हर चीज़ को ऑर्गेनाइज करते हैं ये लोग। तो ये सब जो है इनके द्वारा ऑर्गेनाइज किए गई तस्वीरें हैं, ऑर्गेनाइज किए गए प्रोग्राम्स हैं जो आप लोगों के माध्यम से दिखाया जाता है।
चलिए, तो आ, सबसे पहले तो एक बात ये हो गई है कि देखिए किसे कितना प्यार मिल रहा है, जनता की हकीकत में देखा जाए तो सोच क्या है और जनता ने किसे चुना है। क्या वाकई में कुल मिलाकर देखा जाए तो दल बदल कह लीजिए या गद्दार कह लीजिए या बहुत सारे मुद्दे इस बार चुनाव में निकले हैं, लेकिन जनता जनार्दन ने सब कुछ सोच समझ के वोट किया है। अब वाकई में असलियत क्या है ये 10 नवंबर को जैसे जैसे आ, कहते हैं खुलासे होंगे और सारे नतीजे सामने आएंगे तो पता ही चल जाएगा कि जनता ने आखिर जीत का सेहरा किसके सिर बांधा है। ये तो आने वाली 10 तारीख को ही पता चलेगा। और शिशुपाल जी को भी जनता ने कितना प्यार दिया है ये भी 10 तारीख को आपके और हमारे सामने होगा। शिशुपाल जी बहुत शुक्रिया, स्टेट न्यूज आए आप, हमसे बातचीत की।
चलिए।
तो आपको बता दें कि जिस तरीके से 3 तारीख को मतदान हो गया है, 10 तारीख को वोटिंग होनी है और आपको बता दें कि सुर्खी से SAPA प्रत्याशी के रूप में शिशुपाल यादव जी ने इस बार चुनाव लड़ा है। अब जनता जीत का सेहरा किसके सिर बांधती है? क्या वाकई भारतीय जनता पार्टी या फिर कांग्रेस या फिर समाजवादी पार्टी? अब देखिए क्या होगा, लेकिन तीसरे दल ने भी जोर तो बहुत मारा है, देखते हैं क्या होता है और लगातार अपडेट आप तक पहुंचाते भी रहेंगे, SwadeshNews पहुंचाता रहेगा। फिलहाल खास बातचीत में इतना ही, दीजिए इजाजत, नमस्कार। ना झुकेंगे, सत्य के लिए कुछ भी करेंगे। यहां खबर सिर्फ खबर नहीं, खबर एक मिशन है। जब बात हो देश की तो समझौता कैसे? SwadeshNews सबसे पहले देश।